Hello everyone, welcome back to my channel. This is Beeraj Shah and you are watching Beeraj Study Point. Fourth semester में जो आपका Political Science सब्जेक्ट है, इसमें आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध का परिचय समझना है, यानी introduction to the international relation के बारे में आपको समझना है। तो आज की इस वीडियो में हम इसका जो यूनिट थर्ड है, इसका नाम है भारत की विदेश नीति सिद्धांत और उद्देश्य, इसे डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके अलावा अगर आपको 4th Semester की हिस्ट्री और Political Science की वीडियोस चाहिए तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी सेपरेट प्लेलिस्ट क्रिएट कर चुका हूँ। आप सिंपली प्लेलिस्ट में जाकर उन सारी की सारी वीडियोस को इजीली वॉच कर सकते हो, इजीली देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि आपके पिछले 10 साल में पूछे गए हैं, जिससे कि आपको इस बात का आइडिया हो सके कि आखिर आपके एग्जाम में इस टॉपिक से और किस किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम इसके सॉल्यूशन को डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपको इस बात की नॉलेज हो सके कि आखिर आपको अपने एग्जाम में अपने आंसर्स को किस तरह से प्रेजेंट करना है, जिससे आप अच्छा स्कोर कर सको अपने एग्जाम में। तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि जो आपकी यूनिट थर्ड है, जिसमें आपके टोटल 3 टॉपिक्स हैं, जिनमें से आज की इस वीडियो में हम जो आपका पहला टॉपिक है भारत की विदेश नीति सिद्धांत और उद्देश्य, इस टॉपिक को आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए अब हम देखते हैं इसके कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जो कि आपके पिछले 10 सालों में पूछे गए हैं। तो बेसिकली इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। ऐसे कौन से कारक हैं जो कि भारत की विदेशी नीति को आकार देते हैं, या फिर भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने वाले आंतरिक और बाहरी कारकों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। भारत की विदेश नीति की भू राजनीतिक, सामाजिक निर्धारक तत्वों का परीक्षण कीजिए। भारत की विदेश नीति के आधारभूत निर्धारक तत्व की आलोचनात्मक परीक्षा समीक्षा कीजिए। तो इसी तरीके से आपके एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन के बारे में। तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर ये विदेश नीति होती क्या है, इसका क्या मतलब है। तो देखिए, प्रत्येक देश की सरकार अपने राष्ट्र हितों को ध्यान में रखते हुए अन्य देशों के साथ जो भी सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक संबंध को स्थापित करती है वो उस देश की विदेश नीति कही जाती है। और प्रत्येक देश के लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि उसकी जो विदेश नीति है वो स्वतंत्र हो, ताकि वो अपने डिसीज़न, यहाँ पर डिसीज़न होगा, यहाँ पर, अ, वर्ड एरर है, यहाँ पर निर्णय होगा, ठीक है, निर्णय इस तरीके से, ताकि वो अपने डिसीज़न बिना किसी के दबाव में रह के स्वतंत्र रूप से ले सके। तो आइए हम बात करते हैं कि भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, एक एक करके उनको डिटेल में समझते हैं। तो इसके अंदर जो पहला पॉइंट है वो है भौगोलिक स्थिति। किसी भी देश का आकार और उसकी जनसंख्या उसकी विदेश नीति को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती है। भारत एक विशाल राष्ट्र है। भारत की विदेश नीति के निर्धारण में भारत की भौगोलिक स्थिति और उसकी जो जनसंख्या है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। फॉर एग्जाम्पल, हिंद महासागर, भारत का अधिकांश जो विदेशी व्यापार होता है वो हिंद महासागर के द्वारा ही होता है। और जो हिमालय पर्वत है वो उत्तर देशों से हमें आक्रमण से रक्षा करता है, यानी कि वो हमारा एक तरीके से सुरक्षा कवच है।
और जो इसका सेकंड पॉइंट है वो है गुट निरपेक्षता। तो भारत जब स्वतंत्र हुआ तो उस दौरान शीत युद्ध चल रहा था, जो कि मैंने आपको शीत युद्ध वाले चैप्टर में भी इसके बारे में डिटेल में बता रखा है, आप उस वाले वीडियो को भी देख सकते हो। ऐसी स्थिति में भारत ना तो अमेरिका के पूंजीवाद गुट में शामिल हुआ और ना ही सोवियत संघ के साम्यवाद गुट में शामिल हुआ। इस तरीके से भारत ने दोनों महाशक्तियों से दूरी बनाते हुए शीत युद्ध को कम करने में अपना काफ़ी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट योगदान दिया है और आवश्यकता पड़ने पर दोनों ही महाशक्तियों से आर्थिक सहायता भी ली है। तो इस तरीके से भारत ने गुट निरपेक्षता एक दुनिया को एक तीसरी दुनिया दिखाई थी। नेक्स्ट पॉइंट है विचारधाराओं का प्रभाव। भारत की विदेश नीति का निर्धारण करने में विचारधाराओं का विशेष प्रभाव रहा है। भारत की विदेश नीति में विशेष रूप से पंडित नेहरू ने व्यापक प्रभाव डाला है। नेहरू जी ने साम्राज्यवाद, औपनिवेशिकवाद और फ्रांसीवाद के विरोध विवादों के शांतिपूर्वक समाधान करने के समर्थक थे। भारत की विदेश नीति में महात्मा गांधी जी के विचारों का भी बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा है। ऐसी स्थिति में भारत ने पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और साम्राज्यवादी अर्थव्यवस्था को मिलाकर एक मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल अपनाया था। नेक्स्ट पॉइंट है आर्थिक तत्व। तो भारत का आर्थिक विकास तभी संभव है जब वह सभी देशों के साथ मैत्रितापूर्ण संबंध रखे, यानी कि किसी से दुश्मनी ना करे, सबके साथ फ्रेंडली रहे। इसीलिए भारत किसी भी गुट में शामिल नहीं हुआ। निर्गुट रहने के कारण भारत दोनों देशों से, यानी कि दोनों गुटों से पर्याप्त आर्थिक और तकनीकी सहायता भारत को मिलती रही। और भारत की विदेश नीति के आर्थिक आयाम है सुरक्षा, विदेशी सहायता और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। नेक्स्ट पॉइंट है सैनिक तत्व। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत सैनिक दृष्टि से आत्मनिर्भर नहीं था, वह अपनी सुरक्षा के लिए विदेशों पर निर्भर था। इसीलिए भारत ने महाशक्तियों से मैत्रिता संबंध स्थापित किए। जितने भी जो पावरफुल देश थे उनके साथ फ्रेंडशिप किया, उनके साथ मित्रतापूर्ण पूर्वक रहे। हालांकि अब सैनिक दृष्टि से जो भारत है वो आत्मनिर्भर बन रहा है। भारत की सेना विश्व की चौथी सबसे बड़ी और ताकतवर सेना है, जो कि आधुनिक हथियारों से संपन्न है। लेकिन अभी भी भारत अपने सैन्य हथियारों के लिए दूसरे देशों पर काफ़ी हद तक निर्भर है। नेक्स्ट पॉइंट है राष्ट्रीय हित। नेहरू ने संविधान सभा में कहा था, किसी भी देश की विदेश नीति की आधार उसकी राष्ट्रीय हित की सुरक्षा होती है। यानी कि वो जो भी दूसरे देशों के साथ जो रिलेशन बनाता है उसका सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव होता है वो अपना राष्ट्र हितों की पूर्ति करना होता है। और इसी तरीके से भारत के भी कुछ राष्ट्र हित होंगे, ठीक है। तो भारत के राष्ट्रीय हित दो प्रकार के हैं, पहला स्थायी और दूसरा अस्थायी। तो स्थायी हित से हमारा अभिप्राय है देश की एकता और अखंडता और सुरक्षा है, ठीक है। और अस्थायी हित के अंदर क्या आते हैं, विदेशी पूंजी, तकनीक, विकास, जनता के जीवन स्तर को उठाना, ठीक है, ये सभी चीज़ें इसके इनका अंदर आती हैं।
लास्ट पॉइंट है सांस्कृतिक और ऐतिहासिक परंपराएं। भारत की नीति सदैव शांतिप्रिय रही है। भारत की विदेश नीति मुख्य रूप से शांति और समन्वय और सहिष्णुता है, जो प्राचीन इतिहास की देन है। पाकिस्तान ने भारत के बाद भारत पर एक के बाद एक कई आक्रमण किए, लेकिन फिर भी भारत ने भारत की जो विदेश नीति है वो पाकिस्तान के साथ मैत्रीतापूर्वक ही रही है। तो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.